Hare Krishna, Radhe Radhe. Welcome to my channel. आशा करती हूँ आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मंगल में होंगे। आज धनतेरस है 2024। सबसे पहले धनतेरस की आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। आज हम इस वीडियो में कार्तिक महत्तम तेरह अध्याय में डाल चुकी हूँ और आप सुन सकते हैं, और तेरह अध्याय के साथ साथ चौदहवां अध्याय भी अवश्य सुनिएगा। कार्तिक मास में सकाम भाव से, आलस्य से या स्वार्थ से जैसे भी सूर्य उदय में कोई स्नान कर लेता है तो उसे मनवांछित फल की प्राप्ति होती है। अगर कोई स्वार्थ से ना ना करे, ना निष्काम हो और भगवान जी की प्रसन्नता के लिए, भगवान जी की प्राप्ति के लिए, भगवान जी की भक्ति पाने के लिए, प्रेम पाने के लिए सूर्य उदय में स्नान करता है, कार्तिक स्नान करता है, तो उसको निष्काम मोक्ष की प्राप्ति होती है और विष्णु लोक में उनका स्थान पक्का हो जाता है। कार्तिक स्नान बहुत ही ज़्यादा फलकारी महीना है। इसका, इस मास का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाएं, ऐसे ही जाने ना दें। तो आप खुद ही सोच लो, या तो आलस से या बिना आलस किए जैसे भी आप सूर्योदय में गंगा स्नान ना कर सको तो कार्तिक स्नान सुबह के नहाने के जल में गंगा जल मिलाकर स्नान करते हैं सूर्योदय में, जिसको कार्तिक स्नान कहते हैं, तो आपको फल मिलना पक्का है। इसलिए इस महीने में थोड़ी सी भी भक्ति करोगे तो हमारे श्री हरि बहुत ज़्यादा प्रसन्न हो जाते हैं। तो इस महीने को ऐसे ही जाने ना दें, भक्ति करें, कोई भी नियम अवश्य लें, दीप जलाने का नियम लें, सूर्य उदय से पहले नहाने का नियम लें, महत्तम सुनने का नियम ले सकते हैं, जो कार्तिक की कहानियाँ होती हैं उनको सुनने का नियम ले सकते हैं, कुछ न कुछ अवश्य करें। अब आइए सुनते हैं कार्तिक मास महत्तम अध्याय चौदह। जय गणेश गिरजा सुमन मंगल मूल सुजान, कहते अयोध्या दास तुम देव वे वरदान। बोलो गणेश जी महाराज की जय, अपने अपने गुरु महाराज की जय, वृंदावन बिहारी लाल की जय, कार्तिक के ठाकुर जी की जय, श्रीमती राधा रानी की जय, तुलसी मैया संग शालिग्राम भगवान की जय। आइए महत्तम सुनते हैं। राजा पृथु कहने लगे कि हे नारद जी, आप सर्वज्ञ हैं, इसलिए संतान की बुद्धि वाला तथा सब प्रकार सुख देने वाला सर्व ईश्वरी अहोई देवी का व्रत तुमसे कहता हूँ। राजा ने पूछा, महाराज यह व्रत कब और कैसे किया जाता है तथा यह अहोई देवी कैसे उत्पन्न हुई? तब नारद जी कहने लगे कि एक समय कलयुग में बड़ा भारी दुर्लभ अकाल पड़ा तथा महामारी से बहुत से अकाल मृत्यु हुई। तब सब लोग एकत्रित होकर उस विपत्ति के निवारण का उपाय सोचने लगे। अंत में निश्चय कर कार्तिक कृष्ण सप्तमी को सबने व्रत रखा। व्रत करते समय सायंकाल चामुंडा देवी हाथ में मुंड लिए प्रकट हुई और कहने लगी कि हम रुद्र सहित विहार करने के लिए यहाँ पर आ गए हैं, परंतु सारे संसार में पाप छाया हुआ है। ब्राह्मण वेदहीन, क्षत्रिय असमर्थ तथा वैश्य और शूद्र धर्म रहित हो गए हैं। स्त्रियों ने पतिव्रता धर्म छोड़ दिया है, इसलिए सब लोग अहोई देवी का व्रत करो। कार्तिक कृष्णा सप्त, सप्तमी तथा अष्टमी को बाल, वृद्ध और रोगियों को छोड़कर सबको यह व्रत करना चाहिए। सारे दिन भोजन न करके सायंकाल अहोई देवी, जो कि मेरा ही नाम है, पूजन करना चाहिए। अपने मकान को गोबर और मिट्टी से लीपे। उसके द्वारा चार रंगों, काला, पीला, हरा और लाल से मेरी मूर्ति बनावें। अच्छे सुंदर पकवान बनाकर मेरी पूजा करें। तभी एक धीवर की स्त्री कहने लगी, हे माता, हम नीच लोगों का कर्तव्य बतलाइए। तब देवी ने कहा कि तुम मेरे भक्त हो, सो सब लोग मेरा पूजन करके तेरी संतान को पूजेंगे। तेरी संतान को पूजेंगे तो उनकी पूजा सफल होगी, अन्यथा नहीं। मेरी पूजा के बाद कुम्हारिन तथा मालिन की पूजा होगी। ऐसा कहकर देवी अंतर्ध्यान हो गई। नारद जी कहने लगे कि हे राजन, इस प्रकार देवी के कथनानुसार सबने व्रत और पूजन किया तो सबके संकट दूर हो गए, सारा संसार सुखी हो गया। राजा पृथु ने श्री नारद जी से पूछा कि हे मुनि, कार्तिक मास और एकादशी तिथि सबसे उत्तम क्यों मानी गई है? तब नारद जी कहने लगे कि हे राजन, जो प्रश्न तुमने आज मुझसे पूछा है वही प्रश्न एक समय श्री सत्यभामा ने किया था और जो कुछ उत्तर श्री कृष्ण भगवान ने सत्यभामा को दिया था वही मैं तुमसे कहता हूँ। एक समय श्री सत्यभामा जी ने श्री कृष्ण जी से पूछा कि हे भगवान, जब सभी मास और तिथियाँ बराबर हैं तब उनमें से कार्तिक मास में एकादशी तिथि उत्तम क्यों मानी गई है? तब श्री कृष्ण जी ने कहा, हे प्रिय, समुद्र का पुत्र शंख नाम वाला एक दैत्य था। वह दैत्य इतना बलवान था कि उसने इंद्रादि देवताओं को स्वर्ग से निकालकर उनका स्थान स्वयं ले लिया। सब लोग उनके डर के मारे अपने बाल बच्चों सहित पर्वतों की कंदराओं में चले गए। तब उस दैत्य ने सोचा कि मैंने देवताओं का स्थान तो ले लिया, लेकिन वे जीते नहीं गए हैं, जीते नहीं गए हैं। सो ऐसा प्रतीत होता है कि देवता वेद मंत्रों से ही बलवान हैं, इसलिए मंत्रों वेदों का हर ले जाऊं। तब उसने ऐसा विचार किया तो वेद डर के मारे समुद्र में चले गए। तब ब्रह्मादि सब देवता संसार को वेदहीन समझकर भगवान विष्णु की शरण में गए और उनको जगाने के लिए नमस्कार कर सब सामग्रियों से भगवान का पूजन किया। तब भगवान का पूजन किया, तब भगवान प्रसन्न होकर देवताओं से कहने लगे, हे देवताओं, हम तुमसे अति प्रसन्न हैं, अतः शंख आदि दैत्यों को मारकर चारों वेदों को ले आएंगे, परंतु आज से वेद बीज मंत्रों सहित कार्तिक मास में जल में रहेंगे। अतः कार्तिक मास में जो कोई जल में स्नान करेगा उसको यज्ञ के अंत के समान फल प्राप्त होगा और उसकी समस्त विघ्न दूर हो जाएंगे। आप लोगों ने क्योंकि एकादशी के दिन हमको जगाया है, अतएव सब तिथियों में एकादशी तिथि मान्य होगी। कार्तिक और एकादशी के व्रत हमको अति प्रिय हैं। इतना कहकर भगवान मक्ष तल मछली का रूप धारण कर विंध्याचल में निवास करने वाले कश्यप जी की अंजलि में आ गए। कश्यप जी ने उनको कमंडल में डाल दिया। जब कमंडल भर गया तो मत्स्य रूप होकर भगवान कहने लगे कि हमको कोई बड़ा स्थान दो। तब कश्यप जी ने उनको समुद्र में डाल दिया। तब समुद्र भगवान समुद्र में भी लगे। तब मत्स्य अवतार भगवान शंखाचूर दैत्यों को मारकर बद्री नारायण के आश्रम पर आए। यहाँ आकर भगवान ने देवताओं से कहा कि हमने शंखाचूर को मार दिया है। साथ ही ऋषियों से कहा कि आप लोग जाकर समुद्र में से वेदों को ढूंढ लो, तब तक हम देवताओं सहित प्रयाग में निवास करेंगे। तब ऋषियों ने वेदों को छह अंगों, एक छंद, दो व्याकरण, तीन कोश और चार वैदिक ज्योतिषी और छह स्मृति सहित तपोबल द्वारा समुद्र में से ढूंढ निकाला। जिस वेद का जिस वेद का जो भाग जिस ऋषि को मिला, तब से वह भाग उसी ऋषि का माना गया। फिर सब ऋषि इकट्ठे होकर देवताओं के पास आए। तत्पश्चात ब्रह्मादि देवताओं ने यहाँ पर अश्वमेध यज्ञ किया। तब प्रयागराज तीर्थराज कहा जाने लगा। यहाँ पर स्नान, दान, यज्ञ आदि करने से अनेक जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं। कार्तिक मास महतम अध्याय चौदह संपूर्णम। कार्तिक मास महत्तम सुनने से बहुत अधिक पुण्य मिलता है और पुण्य के साथ साथ हमारा ज्ञान भी बढ़ता है। इसलिए कलयुग केवल नाम आधारा, हम सबको प्रभु की शरण में जाना चाहिए। और कलयुग में नाम जाप करने से हमें हमारे श्री हरि की शरण मिल जाती है। तो इसलिए हर पल, हर क्षण, हर सांस के साथ सिर्फ नाम जाप करते रहें। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। और नियम से कार्तिक मास महात्म सुने, कार्तिक की कहानियाँ सुने और ज़्यादा से ज़्यादा भक्ति में समय दें। हरे कृष्णा, राधे राधे। कल अध्याय पंद्रह में आगे की कथा सुनेंगे। राधे राधे।